हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आलू का pizza और इसे बनाने के लिए मैंने क्या-क्या लिया है आइए देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बर्तन ले लिया है जिसमें मैंने काफ़ी सारा पानी लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ मीडियम साइज़ के आलू। तो आलू को मैंने बहुत अच्छे से धो लिया है, तो दस आलू यहाँ पर मैंने लिए हैं और इसे अच्छे से बॉयल कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है हमें बॉयल करते समय आलू को, और इसे मैं बॉयल कर लेती हूँ। बीच बीच में आलू को चेक करते रहेंगे, नहीं तो ये ज़्यादा बॉयल हो जाएंगे। तो आलू को बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करना है। तो मैं इसे देख लेती हूँ और यहाँ पर जो हमारे आलू हैं बॉयल हो गए हैं, तो एक बार मैं चेक कर लेती हूँ। तो नाइफ़ की हेल्प से मैं इसे इस तरीके से चेक कर लेती हूँ कि आलू बॉयल हुए हैं कि नहीं। और देखिए बहुत ही आराम से नाइफ़ आलू में चली जा रही है। सारे आलू हमारे बहुत अच्छे से बॉयल हो गए हैं। तो इसके बाद मैंने यहाँ पर एक चॉपिंग बोर्ड ले लिया है, साथ में यहाँ पर एक बटर पेपर लिया है। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो जो रोटी पैक करने वाला पेपर होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। और कॉर्नफ्लोर को अच्छे से फैला लेने के बाद जो हमने आलू को बॉयल किए हैं वो बॉयल आलू यहाँ पर रख लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये बॉयल आलू रख लिए, थोड़ा दूरी बना के रखेंगे इस तरीके से। तो देखिए मैं इस तरीके से रख रही हूँ। तो पहले चार आलूओं से मैं बना रही हूँ, बाकी सारे भी इसी तरीके से तैयार करेंगे। साथ में मैंने छोटा सा एक इस तरीके का स्क्वायर बटर पेपर भी ले लिया है छोटा सा, ताकि जब हम आलू को प्रेस करें तो आलू ऊपर से मैशर से ना निकले। देखिए इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ बिल्कुल वैसे ही करना है। आलू को इतना प्रेस करना है कि बस ये थोड़ा पतला हो जाए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। ये देखिए, और छिलके के साथ ही करना है। अगर छिलका नहीं रहेगा तो जो आलू हमारे हैं टूट जाएंगे, बाइंड नहीं रहेंगे। तो देखिए इस तरीके से कर लेना है, आलू बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे अगर बटर पेपर रहेगा, हेल्प इसकी हेल्प से करेंगे तो। तो सारे आलू इसी तरीके से मैं तैयार कर लेती हूँ। और यहाँ पर जो हमारे आलू हैं वो सारे तैयार हो गए हैं। तो इस तरीके से तैयार करने के बाद इसके ऊपर हम कॉर्नफ्लोर हल्का सा स्प्रिंकल कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने कॉर्नफ्लोर छिड़क दिया है इसके ऊपर। और इसके बाद मैंने गैस पर एक पैन रखा है और पैन में डाल दिया है बटर, ताकि पैन हमारा गर्म हो जाए। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से आलू को तैयार कर लिया है। तो यहाँ पर मैं बटर का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद जो हमने आलू तैयार करके रखे हुए हैं स्पैचुला की हेल्प से इस तरीके से बहुत ही सावधानी से उसे उठा लेंगे ताकि ये टूटे नहीं। और इसे हम पैन में डाल देंगे। तो इसे हमें अच्छे से सेकना है। तो एक पैन में जितने भी आ जाएँ उतना डालेंगे, बहुत ज़्यादा इसे हमें भरना नहीं है, नहीं तो ये जो आलू हमने इस तरीके से प्रेस करके रखे हैं वो बहुत ही जल्दी से टूट जाएंगे। और जब ये एक तरफ से सिक जाएंगे तो इसे पलट लेंगे। तो जब तक हमारे आलू सिक रहे हैं तब तक हम टॉपिंग तैयार करते हैं। टॉपिंग तैयार करने के लिए यहाँ पर मैंने शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर और थोड़े से स्वीट कॉर्न लिए हैं। साथ में यहाँ पर मैं डाल रही हूँ मेयोनीज़ और इसके साथ ही डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक, साथ में डाल देंगे ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। तो ये मैंने ऑरिगेनो भी डाल दिया है और इन्हें मैं मिला देती हूँ। और यहाँ पर हमारी ये टॉपिंग तैयार हो गई है। इसके बाद मैंने यहाँ पर ली है प्रोसेस चीज़ और इस चीज़ को ग्रेट कर लूँगी मैं। तो आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने ये प्रोसेस ली है तो मैं इसे ग्रेट कर लेती हूँ।
और इसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो जो हमने आलू रखे थे वो अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं एक तरफ से, दूसरी तरफ से भी हम इसे क्रिस्पी करेंगे। तो ये पलट लेते हैं और ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। तो ये मैंने दूसरा भी पलट लिया है, तीसरा भी पलट लेंगे। इसके बाद हम इसके ऊपर लगाएंगे pizza सॉस। अगर आपके पास नहीं है तो टमाटो केचप भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये pizza पास्ता सॉस लिया है, ये इसके ऊपर लगा लेते हैं। कोई भी चटनी जो आप पसंद करते हैं, शेजवान सॉस भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और अच्छे से फैला लेंगे। इसके बाद जो हमने टॉपिंग बनाई है वो इसके ऊपर लगा लेंगे। तो यहाँ पर ये टॉपिंग भी मैं इसके ऊपर लगा लेती हूँ। और इसके बाद हम लगाएंगे ग्रेट किया हुआ चीज़। तो जितनी भी टॉपिंग एक बार में इस पर आ जाए उतनी लगा लेनी है। तो यहाँ पर मैंने सभी आलूओं पे ये टॉपिंग लगा ली है, साथ में ग्रेटेड चीज़ भी लगा देंगे और थोड़ा सा इस पर हम चिली फ्लेक्स भी डाल देंगे। यहाँ पर मैंने टॉपिंग को अच्छे से लगा दिया है। इसके बाद चीज़ के मेल्ट होने तक इसे हम ढक के पका लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे ढक दिया है और ये देखिए चीज़ अच्छे से मेल्ट हो गया। तो यहाँ पर हमारा ये aloo pizza बन के तैयार हो गया है। बहुत ही यमी सा दिखाई दे रहा है और खाने में बहुत ही क्रिस्पी है। तो इस तरीके से आप ये pizza बनाएं और मैं दिखाती हूँ किस तरीके का बना है हमारा ये आलू का pizza और बहुत ही आसानी से तैयार भी हो जाता है। तो ये देखिए, तो इस तरीके से ये pizza बनाएं और अच्छा लगने पर फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर करें। मेरे साथ कमेंट करके शेयर करें कि बॉयल आलू का pizza की रेसिपी आपको कैसी लगी। मिल।